नमसकार किसान भायो आप सभी लोगों का स्वागत है आपकी अपने चैनल Good Crops में किसान भायो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फूल गोभी के काफी सांदार वाराइटी के वारे में किसान भायो ये वायराइटी सजेंटा कमपनी की है और इस वायराइटी का नाम है सुहासिनी किसान भायो गर आप इसकी खेती रवी के सीजन में करते हैं तो इससे आप काफी ज़्यादा मुनाफ़ा कमा सकते हैं किसान भायो सबसे पहले बात करते हैं कि इसकी फसल कितने दिनों में तैयार हो जाती है तो किसान भायो मैं आपको बता दू कि इसकी plantation मतलब कि इसकी रोपाई के 70-75 दिन बाद इसकी फसल तैयार हो जाती है और किसान भायो ये काफी कम समय में तैयार होने वाली variety है किसान बह्यों इसके फल के आकार की बात करें तो इसके फल का आकार डोम से मतलब की गुंबत कारका होता है किसान भायो गर इसके color की बात करें तो इसका color पूरी तरह से सफेद होता है और फल काफी ज़्यादा आकर तक दिखाई देता है किसान भायो फल आकर सक होने के करण इसको आप market में आसानी से बेच सकेंगे किसान भायो अब बात आती है इसके एक फल के वजन की तो किसान भायो मैं आपको बता दू कि इसके एक फल का वजन देड़ से दो किलो गराम के बीच में होता है जो कि काफी सांदार वजन होता है इसलिए किसान भायो इस फूल गोभी का फल काफी medium size का दिखता है किसान भायो अब बात आती है इसके बीच दर की तो किसान भाईयो मैं आपको बता दू कि जब आप इसकी खेती एक एकर में करेंगे तब आपको धाई सो से तीन सो ग्राम बीच की आउ सकता पड़ेगी और किसान भाईयो इसकी नरसरी तैयार होने में 25 से 28 दिन का समय लगता है किसान भाईयो जब आप इसकी रुपाई करें तो अपने खेत की तैयरी काफी अच्छी तरीके से कर लें और याद रखे कि हमें अपने खेत में जादा से जादा जैविक खादो का ही प्रियोक करना है किसान भायो इसकी रुपाई करते समय लाइन से लाइन की दूरी 45 संटीमीटर और पौध से पौध की दूरी 40 संटीमीटर रखे किसान भायो इसके फल की खैसियत की बात करें तो इसका फल काफी गठीला और ठोस होता है किसान भायो आप सबसे main बात आती है वो है इसके beach का price तो किसान भायो मैं आपको बता दू कि इसके 10 गराम के packet का price साढ़े 400 से 500 रुपई के beach में पड़ेगा तो किसान भायो ये variety काफी सांदार है इसलिए आप इस variety का चैन जरूर करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और आगे भी इसी तरह की अच्छी से अच्छी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब जरूर करें तो आज के लिए इतना ही जैहिन जै भारत